आसाकु संदिश निपाल द्वारा प्रश्थूद अध्यत्मी कारिक्रम बस्त बिक्ता दा रियालिटी सुर्ग छाडे आये सो पापी लाए बचाऊना बले दान भय आफैं भोगी क्रूस को यातना कते सारो थियो दुखा बगे थियो धारा रक्तको एही रक्त बाट मेरो मेटियो पाप दागको आधने दर्शक ब्रेन क्रिष्टि अविवादन जय मसी आज यो सुन्दर समय मा इसरी टेलिविजन मार्फत तपाईचंगा भेडगा न पाउँदा हामी एक दमय हार्शित छों हामी आसा गर्श हों अनि विश्वास पनी गर्श हों कि यो कारिक्रम हेरेरे तपाईए ले प्रभु पर्मीश्वर को बारे मा भेरे कुराहरू सिखी रखनु भाईको छा आनि जाने रखनु भाईको छा दर्शक ब्रेन्द आज गोएस कारिक्रम मा तपहरूले सुमधूर आत्मे गीत को साथ मा बाईबल संदे सुन्न सक्न होने छा आउन होस्ट कारिक्रम अगे बाणाओ यो आत्मे गीत बाचा मा भागिये भागिये पनी सुची हेना बाध्याने गराउंचा दिन हारो मुश्कुराउंचा आनन दले अंगाल दल छा तिम्रो क्रिपाले जीवन मेरो संदन छाजबा तिरल का आसुपानी रिदाई का चोट पानी हाहे न भाई तिम्रो प्रेमले ठीक भाई जादाचा लड़ खाणा हे बाटोमा आलमली ए दो बाटोमा लड़ खाणा हे बाटोमा आलमली ए दो बाटोमा तिम्रो प्रेमले डोर्यां ने करचा तिम्रो मायाले फेरे फरकीन बाध्या ने गराँ छा यह सुमधूर अनि अर्थपूर गीत पचियावकु प्रहार महामी तर्मसाह्त्र बाईवल बाटा संदेश सुन्नेशाँ डाक्टर सिमन पान्यजीव बाटा आधर्णिय दर्शक ब्रेंद नमस्कार आशागो संदेश नेपाल द्वारा संचालित वास्तिविक्ता को यह कारेक में आलाई स्वागत्छा वास्तिपिता ये हो कि स्वर्ग र पृतिवी र सम्पुना विश्व लाई स्रिष्टी करने एक मात्र पर्मिश्वर हुनुँछा, त्यों पर्मिश्वर स्रिष्टी करता मात्र हुनुँछा, तर सम्पुना मानव जाती लाई प्रेम गरने पर्मिश्वर पनी हुनुँछा बाइबल में येसु को बारेमा येसरी लेखे गुछा, किने मने परमेश्वले संचालाई येस्तो प्रेम गर्नुवा, कि वाले आपने एक मात्र पुत्र दिनुवा, ताकि वामाती विश्वास गरने कोईपने नास नोस तरप्तेशले अनन्द जीवन पाऊस। ये मनेको परमेश्वार स्वर्ग पृत्वीर संपुना विश्यको स्रिष्टिकर्था परमेश्वार हुनाँचा, वहां एक मात्र जिवीत्र सत्य परमेश्वार हुनाँचा, त्यो परमेश्वार संपुना संचालाई प्रेम गरने परमेश्वार हुनाँचा, संचार भन्ना वेराली संचानभे pencil, संपना मानम जाति लाय बुजांद ये सुर्थ ये हो कि तयो है परमिष्वार तप हैरा मलाय प्रेम गरी परमिश्वर पने उनुछी ओद यह स्चानभे चांभे उंपत्र और फ्रिख्व्धी कृत् मारे निहां इसुनार संचार मे परमिष्वर बॉग वाले आपनो प्राण और पन गर्ण को मुख्ये वुदेश्यार मानिसलाई अनन्त जीवन दिनू थियो। विगत कई हफ्ता देखी मैले यसी चैनल बाट परिवर्तन भनने विशयमा बोल दे आयको छो। यस बंदा गिलो संदेश्य माम हे परिवर्तन को समाचार माने भी सैंन्लुका को समाचार बनने वाईवल को पुस्तक बाट बोले गोधी है। यसुले परिवर्तन को समाचार मात्र दिन भाए ना? तरह वहाले यह संचार में जे गण्नु भाया, कि मानिस को जीवन लाई परिवर्टन करने का हम गण्नु भाया, वहाले मानव जीवन को मुख्या चार चेत्रामा परिवर्टन को लियाउने संदेश दिनु भाया, पहलो गरीब हर लाई इसु समचार सुनाउने, दोसरो शुटकारा दिनी, तेश्रो अंदाह द्रिष्टी दिनी, चवथो थीचो मिचे मा परिकावलाई स्वतंद्र गाहमें। आजको संदेश पनी मा बाइबल को लुका को समचार वन्ने पुस्ता को नौ अध्याय को दस देखी सत्र वाट दिन गई राके को सुजुन एस परकार्चा। अनी प्रेधी थारू फरकेरा तिनेवले गरेका सबय काम वालाई बताये। वाले तिनेवलाई साक्मली बेच्चेदा भन्ने सोर्मा अलक्के जानुबाया। तर यू था पायरा भीडरू वांकू पची पची लाई। वाले तिनेवलाई स्वागत गरनुबाया। र परमिशकु रज्यको भिषे मा सुनाऊनुबाया। और जजसलाई निको हुना आवसेत्ति तिने वलाई निको पार नुभाया। अवा दिन डलकन लागयो। और बारे जनाले आयर वहालाई भने भीला बिदादिनस। और तिने वरू गएर आसपास का बस्ती रा गाउ हुदू बास बसन रा भोजन को बेवस्ता गरन। तो वहले तिने वलाई भन्न बाया। तिमे वले ने तिने वलाई खाना देवा। तब तिने वले। भने, हमी शेंग पांच रोटी रदृता माँ छा मात्रचन। नवय हमी गयर अति सवय मैनिसकर लागी भोजन किन्नु पारला। तिने वले प्राया पांच रजार जती पूरु शरू थी। तो वहले आपना चेलावलाई भन्न बाया। तिने वलाई पचास पचास को प्रमुती में बसा। आज के दीने वले जती पूरुता म सवय में फॉरणी रफेशी रसें किन्नु में चेलावले भन्न बाया। सवय थ rainfall मोई ध्योता सब्येचास को किन्नु का दिक्रमाच किन्नु वहले iy को कि सवय मौल्न पॉड़ भन्नी किन्नु शरू बाया। अले पड़ेको खंडमा येशुले युटा ठुनो आश्यरे कर्म गर्ण बयान गजीको साथ। येशुले पांच जजार भन्दा बड़ी मैनिशुले पांच रोटी रद्वी माचाले तिरुप्त गराउन भयको र सब्वेले खाये र बारा डाला उब्रेको कुरा बताईएको साथ। मैनिशु को द्रिषवात यु असंबभ कुणातियों। आजको संद्रिष़को सिर्शब्च असंबभ लाए संबभ मां पईबण। येस कथामा हजार हजार मैनिशर को भिद येशु को पचिलाये गद्रिषच चा। मैनी सरको भीर देखे रहा, येशको रुदे दयाले भरियो, वाले तिने अलाई आपका स्वागत गरनु भाय, पर्मेशको राज्यको भिशेमा सुनाऊनु भाय, और भीरायम भाय निकोपारनु भाय. भीरायम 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 भीराय जुनकुरा चेलार कुलागी अस्सम्भव छिया। त्यों भीर मात्ये एक जना केटा संगा केवल पांच रोटी दग दुई माँचा राय छान। त्यों खाना त्यों केटाले खाजा गोलाई लायक हो थिय। येशुले त्यी रोटी रा माचा आपनो हात्मा लेरा आशिरवात देनुबाया। तेस पसे त्यों मानिस वोलाई बाननु भने जलाव लाई आगिया देनुबाया। तिन्यों ले आगिया पालन गरे। आणि सब्वाजना त्रिप्त भई तिती मात्र भई बार डाला उपने। यो असंबभ काम येशुले गर्न भाया। या उपस्थित्भई का सब्वाई ले तिरोटी खाए देरा माचा खाए। सब्वाजना त्रिप्त भई यो अत्यंतरी अचंबद को काम थिय। र असम्भब को क्याम पनिखियो, यो कथाले हमिलाई मुख्य चार अटा सम्देशवरू जीए कोशा। पईड़, मानिशवर का असिमित आवस्चता र असाय अवस्ता। यशको वचन सुन्न आउने मानिशवरू धेरी छन। जाती धेरे मानिशवरू छन। आवस्चता अपनि त्यति ने धेरे ही हुन छन। यहां देखियेको भीर को आवस्चता आत्मिक आवस्चता थियो। उन्यरलाई मुक्ति को खांचो थियो। पाप्छेमा को खांचो थियो। उने ले सई बाटों चिन्न परनी थियो, उने अरू सरी में परी भोका थियो, खाने कुला चाहिये कुछ थियो, उने अरू मध्ये धेरे जना बिरामी थियो, यसकारन आपना रोग बाट निकोहन लाई, येसु कहां आये का थियो. आज़ पनी संसार का संपुना मानव जाती आवस्यक्ता ने आवस्यक्ता मा थियो, मैंनि शरू आत्मी कृप मा मरे का थियो, उने लाई जीवन को खांचो थियो, पाप्रमृत्य को बंधन मा थियो, उने लाई मुक्ति को खांचो थियो, शारीरे कृप मा पने मैंनि शरू वि थाले पिलिच्छन, उनेरु सब्बैलाई छुटकारा को खाचुछा, मानिश्वर को वास्तविक आवशेक्तार केछ येशुलाई थाचुछा। इसे कार्ण वाले ती आवशेक्तारु पूरा करना चाहना चाहनुछा। दोस्रों, चलार को कमजोर विश्वास। येशुको बचन सुन्ना आवने अरू पूरुसर मात्तरी पाहांच जार थिये। अवश्य, तेहां मैलार अकेता केती होनु परिचिये। तेती धेरे माने सरूलाई अवख्ये धर्ने भन्ने चलारू ले चिंतागर्न लागिए। चिंतागर्न सभावे कुड़ातियों, उनेर मांको ने स्रोत्तिये। येसकारण यहां भनिये गोछा। बारे जनाले आयरा वहां लाई भने भीर लाई बिदादिनोस रतिनेर गएरा आसपास का वस्ती गाउंदो बास बसन रा भोजन को ब्यवस्ताथ गवर्न। येसु ती चलाहर को सात्मा हुनुंच भन्नी कुरा उनेर लाई था आतियों। येसु ले धेरी आस्चरे कामर गवर्न भैगो करा उने ले देखे का थी। तर उनेर को सामु भैगो ठुलो भीर लाई पनी येसु ले केई ब्यवस्ता गवर्न हुने छा भन्नी विश्वास तीने ले करेना। हमी सवे मान विश्वास आवश्यक्ता पर्षा। येसु माती भैगो सामन्ने विश्वास बाता मानिस ले उधार पांचा। तर हमी विश्वास मान बर्दे जाने पर्षा। मानिस को आवश्यक्ता प्रथी येसु को वास्ता। तेटी धरे मानिसारो येकांत ठाउमा आयरा ब्यान देखी साधसमा वाँको वच्चन सुनी राखेगा छन। केई खायका चैनन रवने अरू माँ खाने कुरापने चैनन भन्नी कुरा वालाई थाथिय। तरती मानिसारो लाई खान को व्यवस्ता मिलावन जिम्मा वहने चेलाहब लाई देनु भायार रभन्न वाय तिमीर लेडे तिनीर लाई खाना देखी। येसुले मानिसारो को भावतिक्र आत्मिक आवश्यक्ता दुबई को वास्ता गर्ना है। तरत्योकाम वहामाती विश्वास गने मैनिसरु बात होस्पनने वहां चाहनुचा। चब्धू असंभब्लाई संभब्मा परिवर्तन गने येशु को सक्ति है। येशु ले यहां चुन काम करने वहां थेस बात हमले धेरी कुरा सिखना सक्षों। येवटा कुरा थे भीर मद्धे एक जना संगा पांस रोटी राद्वी माँचा मात्र थियों। तेसे लाई वहाले हात्म लिलवा रा असिरवाते लवाँ। थोरे भैता पने वहां को हात्म चौबने त्यां वहां को आसिरवाँ। रद थोरे बातों देने लवाँ। अर्कुक्राम, त्यांका मैनिश्वर लाई पचास पचास को पंक्ती मा बसारना लगावनू है। वहां ले जे गरनूंचा ठीक परकार्ली गरनूंचा। जिम्मा वहां ले हमी वामा की विश्वास गरने लाई दिन भायको चौ। अर्कुक्राम, रोटी रा माच्छा खाने अरू सबी त्रिप्त भै रा अरू बार डाला हूँ प्रिये। थोरे लाई धेरीमा परिवार्तन गरने शक्ति येसुमा चौ। येसुमा मान चौ। त्रिप्त भैंचा। प्रिय दर्शक ब्रिंद। अले तपाई वास्तिविक्ता को परिवर्तन भन्ने भिशेमा यो कारेकम यर्दे माल्षा। ये तपाई पहलो पत्रक येसुको बार्यमा सुन्दे हुनंचा। वा येवन्दा पहला पनी सुनी शक्नभायको सतर अले समा वास्तिविक्ता ग्रण गर्ण भायको चाहिने भनी वानी तपाई लाई प्रेम साथ बोलन दियोंचा। र वहां तपाई गुर्दे मा आयर बस्न चानाँचा। येदी तपाईले वहां लाई विश्वास साथ प्रभू र मुक्तिदाता बनी ग्रण गर्ण गर्ण भाय बनी वहां तपाई गुर्दे मा आयर बस्न हुनेचा। यो तपाईले आपनो जीवन मा गर्ने योटा ठुलो र मावत्त गर निरे हुनेचा। यो निरे तपाईगो जीवन लाई परिवर्तन गानेचा। तपाई परमेश्वका च्परा वा छोरी हुनुनेचा। येदी तपाईले येश्व माथी विश्वास गरेरा साथ उस्वतन ताको अनभवगरी शत्न भायगो छो भने। आपनो विश्वास मा ठीरान होच। र ते ये विश्वास को बारे मा अउल्लाइपनी बताऊं। येजी तपाई बिडायमी हुनुनुचा। वा अन्यकुने समस्याले पिरित हुनुचा। वा अन्यकुने बंधन मा बाजिनु भायगोचा। र तेस बाटा स्रोतन रभए परिवर्टित जीवन चाहनुचा भने। अईले मा तपाई को लागी यो प्रात्ना गर्दाशू। हे पर्मेश्वर पिता। अईले यो कायरकम हेरीरानु हैका समस्ता दर्शक घर को लागी मा यो प्रात्ना गर्दाशू। ती यदी कोई बिरामी छन वा अन्य कुने कुराले पिरिद छन र कुने बंधन मा बांधिये का छन भने। पपाई को सक्ती साले हाथ ले उन्यालाई अईले ने चुनोष। र सोतंद्र पार्णुष। यदी दर्शक घर मादे कोई अईले येसु लाए आपनो व्यक्तियत मुक्तिदाता गुरुमा ग्रण गर्ना चाहांचन बने तमाईले उन्यालाई साहत गर्नाश। रा उन्यारको जीवन परिवर्थन भायरा तमाईको राज्यमा प्रभेश कर्नाश। येसु को नामा मैं प्रात्न गर्शू आमेन। परमेशु लेत अपनाई धेरी आशिश दियों। मानीस रोटीले मात्रों होई ना तरा प्रमेशुर को मुख बाट निस्के को हरेक बचनले जिबीत रहांत चा। मती सुसमाचार चार अध्यायको चार पाट। ये सरी सरीयलाइ स्वास्ट राखना दैनिक पोजन को आवस्यक्ता परदश, त्यसरीने प्रान, आत्मा रुरे शुद्तता को निम्थि परमेशुर को बचन को आवस्यक्ता परदश, अवश्य पर्नु होला आशा को संदेश नेपाल द्वारा प्रकासिट ताइनी को पासना पुष्टिका आजको भज़न संपर्क को निम्थी आशा को संदेश नेपाल नुखुल लित्पोर फुन नंबर 1591-140 र 1798. यो संदेश जो तपाईरा मेरा निम्थी मात्र होयना योत शारा मानी सरुलाई जीवन दिने आशाको संदेश हो। तेसेले अब दिखिए अर एक सनिवार राती रास्टे परसरान केंद्र रेडियो नेपाल बात्र आर्टिस बजे दिखिए अध्धात्मिक रेडियो कारिक्रम आशाको संदेश। अबसे शुन्द होस। संपर्क को निम्ती आशाको संदेश नेपाल नक्खु लालिकपूर फोन नम्बर फस्पन्ना नप्पे एक साचालीस रा फस्पन्ना एक नप्पे आठ पैसाथी। मुझे नेम्स बेदेशों हो संदेश। शपे हैं अश्यों को फस्पना नेम्स आप लिवता लुट कारिक्र पस्त वितात्त्तर्व कारिक्र जो राइदिक्र। जसरी मुड़ी मिल्गाले पानी को जसरी मुड़ी मिल्गाले पानी को तो इस शरा गर्दाच जसरी मुड़ी मिल्गाले पानी को प्रिशाना गर्दाच जसरी मुखानी बर्य महेशरको निम्तितीतिर खाऊदाच जसरी मिल्गास यो मेरो आप्मा पर मेशर को निम्ति यो मेरो आप्मा पर मेशर को निम्ति यो मेरो आप्मा पर मेशर को निम्ति बल्मे शल्को निम्टी चिवे बल्मे शल्को निम्टी तीर गाउदाचा नियो अस्मा यो मेरो अस्मा को खोलाको पानिको निम्की त्रिश्शना करदाशा प्रभू मोपने तामाइको त्रिश्शना करदाशा Lord I thirst for you किन वड़े तामाइई जीवन का पानिको मोला होचा प्रेश चीज़ जशरी उड़े मिर्गले पारिको त्रिशरा गर्दच्छा आसाकु संदश निपाल द्वारा प्रेश्टूत अध्यात्मी कारिक्रम बस्त बिक्ता दा रियालिटी आसाकु संदेश निपाल द्वारा प्रेश्टूत अध्यात्मी कारिक्रम बस्त बिक्ता दा रियालिटी GPO Box 8975 EPC 2966 Lalitpur, Nepal Phone No. 5591-865-5590-147 Email moh.radioministry at gmail.com Messageofhope at wlink.com.np Website www.mohnepal.org Facebook www.facebook.com.np SMS V A S T A B I K A T A वास्त बिक्ता स्पेस टाइप गर्नो होष् रा 3362 फोर्मा सेन गर्नो होष् होस्त आज को लागी 22 विक्ता का सम्पुन यूनीट विधा चाहान छाओं तपाईको आज को दीन आशिस मेरा उस्च जाए मस्चे जाए मस्चे जाए मस्चे जाए मस्चे झाल झाल